दोस्तों नमस्कार, physics hindi यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं लाया हूँ 2020 के लिए एक और महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि कक्षा बारहवीं के लिए है और अध्याय तेरह प्रायिकता से लिया गया है। यह 2020 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए, यदि ए और बी स्वतंत्र घटनाएँ हैं तथा पी ए बराबर है एक बटे दो, पी ए यूनियन बी बराबर है तीन बटे पाँच और पी बी बराबर है पी, तो पी का मान ज्ञात कीजिए। हमें पी का मान ज्ञात करना है और हमें दो घटनाएँ ए और बी दी गई हैं जो स्वतंत्र घटनाएँ हैं। चलिए देखें हम क्या कैसे करें इसको। तो चूंकि पी ए ये बराबर दिया हमें एक बटे दो, पी ए यूनियन बी बराबर दिया हमें तीन बटे पाँच, तब हमें पी बी अर्थात ये पी दिया, इसका मान ज्ञात करना है। तो हमें कहा गया है चूंकि ए व बी, ए व बी दो स्वतंत्र घटनाएँ हैं, दो स्वतंत्र घटनाएँ हैं। जब ये स्वतंत्र घटनाएँ हैं तो इसका मतलब है कि ए और बी की प्रायिकता, ए और बी की प्रायिकता बराबर हो जाएगी ए की प्रायिकता गुणित बी की प्रायिकता। इसको सॉल्व करें तो हमारे पास हो जाएगा this implies P A intersection B बराबर हो जाएगा हमारे पास पी ए का मान है हमारा एक बटे दो और पी बी का मान है हमारे पास पी। तो इसीलिए ए और बी की प्रायिकता अर्थात पी ए इंटरसेक्शन बी बराबर हो जाएगी हमारे पास पी बटे दो। अब हमें पी बी का मान ज्ञात करना है और हमें यूनियन का दिया है, तो हम जानते हैं चूंकि पी ए यूनियन बी बराबर होता है P A plus P B minus P A intersection B, ये होता है। इसका मान रखें तो P A union B, A union B का मान है तीन बटे पाँच बराबर पी ए, इसका मान है एक बटे दो धन पी बी, इसका मान है P minus P A intersection B, इसका मान हमने निकाल लिया पी अपॉन टू।
अब इसको सॉल्व करें तो ये जाएगा हमारे पास तीन बटे पाँच बराबर, इन सब जब इसको सॉल्व करेंगे तो एलसीएम निकालना पड़ेगा, दो एक और दो का एलसीएम आ जाएगा दो, दो का भाग दो में एक बार, एक का एक से गुणा एक, धन एक का भाग दो में दो बार, दो का पी से गुणा हो जाएगा दो पी, ऋण दो का भाग दो में एक बार, एक का पी से गुणा पी। आगे इसको सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा तीन बटे पाँच बराबर एक, धन और ऋण ऋण, दो पी में से एक पी जाएगा एक पी, बड़ी संख्या का निशान बटे दो। और इसको सॉल्व करें तो ये जाएगा हमारे पास तीन बटे पाँच, दो का पक्षांतर कर दिया, गुणा में आ जाएगा बराबर एक धन पी, ये हो जाएगा तीन दूनी छः बटे पाँच बराबर एक धन पी। पी का मान निकालना है, एक का पक्षांतर कर दें तो पी बराबर हो जाएगा छः बटे पाँच ऋण एक, इसीलिए पी बराबर इसका एलसीएम निकाल के हल करना है तो पाँच एकम पाँच, छः में से पाँच जाएगा एक, अर्थात ये हो जाएगा हमारे पास एक बटे पाँच। और इसी का हमें मान निकालना था और यही हमें पी बी अर्थात पी का मान ज्ञात करना था। ये है और अध्याय तेरह प्रायिकता से लिया गया है। यह प्रश्न 2020 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए प्रश्न है क्या, एक थैले में पांच लाल तथा तीन काली गेंदें हैं, एक गेंद यादृच्छिक थैले से निकाली जाती है, निकाली गई गेंद के काले होने की प्रायिकता ज्ञात करना है। तो आपको एक थैले में दो प्रकार की गेंद है, पांच लाल गेंद है और तीन काली गेंद है, और इस थैले से एक गेंद निकाली जाती है। तो जो निकाली गई गेंद है वह काली है, इसकी प्रायिकता हमें निकालना है। चलिए देखें इसको हल कैसे करेंगे। हमें दो घटनाएं, एक लाल गेंद एक काली गेंद, हम मान लेते हैं जिसमें हम कंफ्यूज ना हो। माना गेंद के, गेंद के लाल होने की घटना, लाल होने की घटना आर व गेंद के काले होने की घटना, गेंद के काली होने की घटना, घटना हमने मान ली बी है। तो आर एक घटना है जो गेंद के लाल होने की घटना और बी कोई दूसरी घटना है जो गेंद के काले होने की घटना है। तो चूंकि लाल गेंदों की संख्या, लाल गेंदों की संख्या, लाल गेंदों की हमारे पास संख्या है कितनी, पाँच, तो इसीलिए ये नंबर ऑफ आर अर्थात लाल गेंदों की संख्या बराबर हो गई पाँच। चूंकि काली गेंदों की संख्या, काली गेंदों की संख्या, काली गेंदों की संख्या हमारे पास है तीन, तो इसीलिए नंबर ऑफ बी बराबर हो गई हमारे पास तीन। बी घटना काली होने की प्रदर्शित कर रहा है। अब चूंकि ये दोनों प्रकार की गेंदें एक ही थैले में हैं तो इसीलिए थैले में कुल गेंदों की संख्या, थैले में कुल गेंदों की संख्या, कुल गेंदों की संख्या, एक ही थैले में दोनों गेंदें हैं तो थैलों में कुल गेंदों की संख्या ये हो जाएगी हमारे पास five plus three is equal to eight, अर्थात कुल गेंद जिसको हम प्रतिदर्श समष्टि कहेंगे नंबर ऑफ एस, ये बराबर हो जाएगी हमारे पास आठ। अब इन आठ गेंदों में से एक गेंद निकाली जाती है तो वह काले होने की हमें प्रायिकता ज्ञात करना है, तो इसीलिए गेंद के, गेंद के काली होने की प्रायिकता, गेंद के काली होने की प्रायिकता ये कहलाएगी हमारी पी बी, यानी गेंद का काला होना, बी है हमारी गेंद, काली गेंद। तो ये हो जाएगी हमारे पास, इसका फार्मूला होता है अनुकूल घटनाओं की संख्या अर्थात नंबर ऑफ बी बटे कुल घटनाओं की संख्या अर्थात नंबर ऑफ एस। इसीलिए पी बी गेंद के काले होने की प्रायिकता नंबर ऑफ बी अर्थात काली गेंदों की संख्या हमारे पास तीन और कुल गेंदों की संख्या हमारे पास है तीन बटे आठ। इसलिए जो अभीष्ट प्रायिकता आ गई, अभीष्ट प्रायिकता जो हमें प्रायिकता निकालना है वह आ गई हमारे पास तीन बटे आठ और यही हमें निकालना था। दोस्तों नमस्कार, physics hindi यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं लाया हूँ 2020 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि कक्षा बारहवीं के लिए है और अध्याय तेरह प्रायिकता से लिया गया है। यह 2020 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए ये है, यदि दो पी ए बराबर पी बी बराबर पाँच बटे तेरह तथा पी ए अपॉन बी बराबर दो बटे पाँच है तो पी ए यूनियन बी का मान ज्ञात कीजिए। हमें पी ए यूनियन बी का मान ज्ञात करना है। हमें दिया क्या गया है, तो हमें दिया है दो पी ए अर्थात घटना ए के प्रायिकता का दुगना बराबर है घटना बी की प्रायिकता बराबर है पाँच बटे तेरह, ये दिया गया। तो इसका मतलब हो जाएगा, तो इसीलिए दो पी ए अर्थात घटना ए की प्रायिकता का दोगुना बराबर हो जाएगा दो बटे पाँच बटे तेरह। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो इसीलिए this implies हमें पी ए का जो मान मिल जाएगा वह होगा पाँच, दो का पक्षांतर करना है तो दो यहाँ गुणा में है, तेरह के साथ यहाँ पर भाग में आ जाएगा। इसीलिए पी ए की जो वैल्यू आ गई वह आ गई हमारे पास पाँच बटे तेरह का जब दो से गुणा होगा तो तेरह बटे छब्बीस, तथा पी बी की वैल्यू हमारे पास है पी बी, पी बी बराबर ये दिया है हमें पाँच बटे तेरह, ये हो गया हमारे पास पाँच बटे तेरह। और इसके बाद हमारे पास है पी ए अपॉन बी का मान, चूंकि पी ए अपॉन बी इसका मान है हमारे पास दो बटे पाँच, तो हमें पी ए यूनियन बी निकालना है। यदि हमें पी ए इंटरसेक्शन बी मिल जाएगा तो हम पी ए यूनियन बी को निकाल लेंगे। तो हम जानते हैं कि चूंकि पी ए अपॉन बी बराबर होता है P A intersection B upon P B, ये होता है। इसको हम सॉल्व करें तो ये हो जाएगा हमारे पास पी ए अपॉन बी की वैल्यू हमारे पास है दो बटे पाँच बराबर ये है हमारा P A intersection B upon P B, P B की वैल्यू हमारे पास पाँच बटे तेरह। आगे इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास दो बटे पाँच बराबर ये पी ए इंटरसेक्शन बी बटे की बटे तेरह ऊपर आ जाएगा, बटे हमारे पास बच जाएगा पाँच। हमें चाहिए है पी ए इंटरसेक्शन बी बराबर, इसका पक्षांतर करें तो दो बटे पाँच हमारा जहाँ के तहाँ तेरह बटे पाँच का जब पक्षांतर करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा पाँच बटे तेरह, पाँच से हमारा ये पाँच कट जाएगा, इसीलिए हमारे पास जो माना जाएगा पी ए इंटरसेक्शन बी का वह आ जाएगा हमारे पास दो बटे तेरह। अब हमें चाहिए था पी ए यूनियन बी का मान, तो हम जानते हैं कि P A union B, P A union B बराबर होता है हमारे पास P A plus P B minus P A intersection B. अब इनकी वैल्यू रखें तो this implies P A union B बराबर पी ए, पी ए की वैल्यू हम निकाल चुके हैं, वह निकाली थी हमने पाँच बटे छब्बीस, तो ये पाँच बटे छब्बीस। देन पी बी की मान जो हमें दिया है वह दिया हमें पाँच बटे तेरह। ऋण पी ए इंटरसेक्शन बी इसका जो मान निकाला है वह हमने निकाला है दो बटे तेरह, ये मान रख दिया हमने दो बटे तेरह। इसको सॉल्व करें, इसको हल करें तो ये हो जाएगा हमारे पास पी ए यूनियन बी बराबर, इनका एलसीएम निकालें तेरह छब्बीस, तेरह तेरह और छब्बीस का, तो एलसीएम आ जाएगा छब्बीस, छब्बीस का भाग छब्बीस में एक बार, एक का पाँच से गुणा पाँच, धन तेरह का भाग छब्बीस में दो बार, दो का पाँच से गुणा तो दो पंजे दस, धन तेरह का भाग छब्बीस में जाएगा दो बार और दो का दो से गुणा हो जाएगा हमारे पास चार।
जब आप आगे इसको सॉल्व करेंगे तो पी ए यूनियन बी बराबर दस और पाँच हो जाएगा पंद्रह ऋण चार बटे छब्बीस। इसको घटाएंगे तो पंद्रह में से जब चार जाएगा तो बच जाएगा हमारे पास ग्यारह। पी ए यूनियन बी बराबर हो जाएगा ग्यारह बटे छब्बीस और यही हमें हल करना था और यही इसी का हमें मान निकालना था।